हेलो दोस्तों, Exist Academy में आप सबका स्वागत है। आज हम फिजिक्स की क्लास में पढ़ेंगे Refraction Of Light, प्रकाश का अपवर्तन। देखिए आइए हम जानते हैं ये होता क्या है। ये होता है कि जब प्रकाश की लाइट, जो लाइट रे होती है वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी। बी मीडियम क्या है? मीडियम होता है जिस एटमॉस्फेयर में या जिस इन्वायरमेंट में लाइट क्या करती है, ट्रेवल करती है। मान के चलो अभी हमारे चारों तरफ एयर है, तो इस समय मीडियम क्या होगा इसका, एयर। अगर लाइट रे कहाँ जा रही है, वाटर के अंदर, पानी के अंदर जाती है ना, तो जब पानी के अंदर जाती है लाइट रे तो उस समय मीडियम क्या होगा लाइट का, वाटर होगा, है ना। कभी कांच में आप देखते हो, ग्लास में, उसमें जाएगी, है ना, तो उस समय मीडियम क्या होगा, ग्लास होगा। तो इसी तरह जब लाइट रे क्या करती है, ट्रेवल करती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर, तो जब दूसरे मीडियम में जाती है, जैसे पहले मीडियम से लाइट आ रही है, जैसे ये दूसरे मीडियम में एंटर करेगी तो ये अपने पाथ से क्या होती है, थोड़ा डेविएट हो जाती है, हट जाती है, है ना। तो इसी डेविएशन को बोला जाता है, इसी लाइट के फिनोमिना को बोला जाता है प्रकाश का अपवर्तन या Refraction Of Light, जो कि यहाँ लिखा गया है। When light ray passes through one medium to another medium, it deviates from its original path. This phenomena of light is called refraction of light. तो प्रकाश के इसी फिनोमिना घटना को क्या बोलते हैं, प्रकाश का अपवर्तन। ध्यान से देखिए, ये हमने क्या बनाया है, एक डायग्राम समझाने के लिए बनाया गया है कि क्या लाइट रे कहाँ से आ रही है, रेयरर मीडियम, है ना। मान के चलो थोड़ी देर की एयर है और एयर से डेंसर मीडियम मतलब वाटर मान लो, कहाँ जा रही है, वाटर में। तो एयर से लाइट आई, ठीक, जो लाइट आएगी इनकमिंग लाइट रे, इसको बोला जाता है इंसिडेंट रे। क्या बोलते हैं, इंसिडेंट रे। तो ये इस जो सरफेस है, मान के चलिए वाटर का सरफेस है, ये वो सरफेस है जहां से वाटर और एयर क्या हो रही है, अलग अलग हो रही है, है ना। तो इस मीडियम के इंटरफेस पे जैसे ही लाइट रे पड़ेगी तो इसको जाना ऐसे सीधा था, लेकिन ये क्या होती है, थोड़ा अपने पाथ से डेविएट हो जाती है ना। तो इसका पाथ कैसे बन गया, यहाँ ना जाके ऐसे आया। तो इसी फिनोमेना को बोला गया प्रकाश का अपवर्तन, Refraction Of Light. और जो लाइट डेविएट हुई है इस लाइट को बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रे। इसको क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्टेड रे। समझ में आया कि नहीं आया? अब विरल और सघन माध्यम क्या होता है, देखो ये डेंसिटी के ऊपर डिपेंड करता है ना, कंपैरिजन किया जाता है। अगर दो मीडियम के बीच का डेंसिटी देखा जाता है, अगर एक मीडियम क्या है डेंसिटी कम, दूसरे की ज्यादा, तो जिसकी कम होगी डेंसिटी उसको बोलते हैं रेयरर मीडियम, विरल माध्यम, और जिसकी डेंसिटी ज्यादा होती है उसको बोलते हैं क्या, सघन माध्यम। समझ में आया या नहीं? तो ये है माध्यम। सरफेस देखा गया है ना, सरफेस क्या है, जिस सरफेस के ऊपर लाइट रे पड़ती है, ठीक। अब आइए ये प्रकाश का अपवर्तन होता क्यों है ना, ये क्यों अपने पास से क्या हो जाती है, डेविएट हो जाती है। आइए अब इसका समझेंगे reason, cause of refraction. Hello दोस्तों, अब जानते हैं कि ये प्रकाश का अपवर्तन या Refraction Of Light होती क्यों है ना, इसके पीछे क्या रीजन है, कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। देखो ये होता है प्रकाश की स्पीड में चेंज होने के कारण। जैसे ही लाइट रे क्या होती है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो उसकी स्पीड में क्या आता है, वेरिएशन आता है, चेंज आता है। तो इसी चेंज के कारण लाइट रे क्या होती है, अपने पास से डेविएट हो जाती है। जैसे कि यहाँ लिखा गया है, it occurs due to change in speed of light. ये क्यों होता है, due to change in speed of light, light की स्पीड में चेंज होने के कारण ये फिनोमिना होता है, ठीक। आप जानते हैं जब लाइट अगर कहाँ से रेयर से डेंसर जा रही है, डेंसर से रेयर जा रही है, तब क्या फिनोमिना दिखाई गया ना, अब उसको पढ़ते हैं। चलिए दोस्तों अब हम आगे सीखते हैं, जब प्रकाश की लाइट, लाइट रे क्या होगी, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी तब क्या होगा, है ना। तो मैंने पहला मीडियम ले लिया है, केस फर्स्ट लिया है, when light passes through rarer medium to denser, मतलब जब रेयर मीडियम से डेंसर में जाएगी तो क्या होगा, है ना। जब भी रेयर से डेंसर में जाएगी, है ना, तो ये क्या होगा भाई, ये अपना नॉर्मल है, ये क्या है, नॉर्मल। तो जब भी रेयर से डेंसर में जाएगी तो ये नॉर्मल की तरफ बेंड होगी, towards the normal, bending towards the normal. ये बेंड हुई है, ये लाइट रे क्या हुई है, bend towards normal, towards normal, ठीक। तो जब भी लाइट रे क्या होगी, रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाएगी तो ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाती है। क्यों? क्योंकि स्पीड की लाइट में क्या आता है, डिक्रीज आता है, due to decrease in speed of light. जैसे ही डिक्रीज आएगा तो ये नॉर्मल की तरफ भागेगी। लेकिन जब केस सेकंड हो, जब लाइट पास कहाँ से हो, डेंसर से रेयर, डेंसर से रेयर, तो डेंसर से रेयर में आएगी तो ये नॉर्मल से क्या होगी, दूर हट जाएगी, अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो यहाँ पर इसके साथ क्या होगा, ये लाइट रे क्या होगा भाई, away from the normal, away from normal. तो ये अभिलंब से क्या हो जाएगी, दूर हट जाएगी। समझ में आया कि नहीं आया? तो क्या समझे आप, तो जब भी डेंसर से रेयर में जाएगी तो नॉर्मल से दूर हो जाएगी, जब भी रेयर से डेंसर में आएगी, रेयर से डेंसर में, तो नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगी, है ना। यहाँ स्पीड ऑफ लाइट क्या होगी, स्पीड ऑफ लाइट डिक्रीज होगी, और यहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट क्या होगी, इंक्रीज। चलिए दोस्तों अब हमने Refraction Of Light देख लिया ना, प्रकाश का अपवर्तन। आइए इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए इसके एग्जाम्पल क्या है, जिस तरह पहले एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल सभी इसके देखते हैं ना। एग्जाम्पल इसका पहला फर्स्ट एग्जाम्पल है तारों का टिमटिमाना, तारों का टिमटिमाना, है ना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं twinkling of stars, twinkling of stars. समझ में? पहले एग्जाम्पल बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, तारे क्यों टिमटिमाते हैं ना। देखो होता क्या है, हमारी अर्थ है, अर्थ के चारों ओर क्या होती है, कुछ लेयर होती है, आपने पढ़ा होगा ना, ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, आइनोस्फीयर, इसके बाद लास्ट आती है कौन सी, एक्सोस्फीयर, है ना। इस टाइप की क्या होती है, लेयरें होती हैं। कुछ लेयर क्या होती हैं, रेयर मीडियम में होती है, कुछ क्या होती हैं, डेंसर। रेयर का मतलब कहीं पर क्या हो गया, जिस तरह जैसे जैसे ऊपर जाएँगे, है ना, तो लेयर जैसे जैसे आती है तो वहां होता क्या है, डस्ट पार्टिकल होते हैं, किसी लेयर में वाटर के पार्टिकल होते हैं, गैसेस बहुत सारी प्रेजेंट होती है। तो इन सारी क्या होती है, लेयर से प्रकाश क्या होती है, आती है। जैसे ही लेयर से आएँगे तो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएँगी, आ रही है कहाँ से, स्पेस से आ रही है ना, स्पेस से, वैक्यूम से आ रही है। और जैसे ही लेयर में क्या करेंगे, एंटर करेंगी, तो एक मीडियम रेयर बनेगा और एक डेंसर बनेगा। तो इस तरह लाइट क्या होती है, बेंड होती ही चली जाती है ना। मतलब जो ओरिजिनल पाथ पोजीशन होगी स्टार की, वो हमको ओरिजिनल पोजीशन दिखाई नहीं देती स्टार की, जिसके कारण जो स्टार्स होते हैं अपने कैसे चमकते हुए, टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। समझ में आया? और एग्जाम्पल देखते हैं, जिस तरह सेकंड एग्जाम्पल है अपना, सेकंड एग्जाम्पल देखो, पानी में किसी छड़ का टेढ़ा प्रतीत होना, ठीक है ना। जिस तरह अगर क्या हुआ, मान के चलो कोई ड्रम है बड़ा सा ना, उसके अंदर कुछ भी क्या स्टिक वगैरह पड़ी है ना, तो वो हमको क्या देखते हैं, जब भी हम बाहर से देखते हैं तो वो स्टिक हमको थोड़ी सी टेढ़ी दिखाई देती है। इसके पीछे भी रीजन क्या होता है, प्रकाश का अपवर्तन। क्यों? क्योंकि लाइट रे कहाँ, एयर से, एयर से कहाँ जा रही है, वाटर के अंदर। जैसे एयर क्या होगा आपका रेयर मीडियम, और वो वाटर क्या होगा अपना डेंसर मीडियम। जैसे ही लाइट रेयर से डेंसर में जाएगी तो क्या होगा, नॉर्मल की ओर बेंड हो जाएगी। तो इसी तरह वो जो छड़ होती है वो थोड़ी ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, तो हमको क्या लगता है ये छड़ क्या है अपनी, टेढ़ी है, ये स्टिक कैसी है, टेढ़ी है, बेंड है, है ना। तो ये सब प्रकाश के अपवर्तन के क्या होते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो इस क्लास को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.